हेलो स्टूडेंट्स तो आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश में एक एसे जिसका क्या नाम है? Mobile phone. हाँ आज हम mobile phone के बारे में एसे लिखेंगे। Mobile phone आपने देखा है? हम सभी के घर में mobile phone होता है। क्या आपको पता है mobile phone में क्या क्या होते हैं? तो चलिए आज हम उसी के बारे में पढ़ेंगे। मोबाइल का उपयोग हम तो सब कर ही रहे हैं। तो मोबाइल जो है हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग बन गया है। आज मोबाइल हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग है। हम जब सो के उठते हैं तो हमारे दिन की शुरुआत भी मोबाइल से चालू होती है और जब हम रात को सोने जाते हैं तो दिन के शुरुआत से लेकर रात के अंत तक हम मोबाइल का उपयोग किसी न किसी प्रकार से करते हैं। मोबाइल का उपयोग हम सभी कर रहे हैं। आज मोबाइल जो है वो विभिन्न आकृति और आकारों में पाई जाती है। विभिन्न तकनीकी फीचर्स होते हैं उसमें कई उद्देश्यों के लिए उपयोग किया जाता है। जैसे कि हमें किसी को टेक्स्ट मैसेज भेजना है या किसी से वॉइस कॉलिंग करना है या वीडियो कॉल करना है। इंटरनेट ब्राउजिंग का उपयोग कर सकते हैं, किसी को ईमेल कर सकते हैं, वीडियो गेम खेल सकते हैं और साथ ही साथ हम फोटोग्राफी भी कर सकते हैं। इतने सारे फीचर्स एक एक छोटे से mobile phone में हमारे आ जाता है। तो इसे ही हम क्या कहते हैं? स्मार्टफ़ोन कहते हैं। मोबाइल का आज जीवन के सभी क्षेत्रों में हम उपयोग कर रहे हैं। मोबाइल एक तरह से आपके जीवन को एक सरल बना रहा है। यह हमारे लिए लाभदायक भी है और नुकसानदायक भी है। लाभ में यदि हम देखें तो मोबाइल जो है वो हमें एक दूसरे से जोड़े रखने का काम करता है। जैसे हम अपने जो रिलेटिव्स हैं, उनसे बात करना चाहते हैं जो हमारे पास नहीं है तो उसके लिए मोबाइल हमारे लिए बहुत ही अच्छा है। संचार सुविधा देती है, मनोरंजन कर सकते हैं हम कहीं पर भी बैठे हैं, फ्री हैं, हमको मनोरंजन चाहिए तो हमें किसी से देखने की ज़रूरत नहीं है, हम सीधे अपने मोबाइल में मनोरंजन कर सकते हैं। ऑफ़िस का काम भी हम मोबाइल में ही मैनेज कर सकते हैं। इसके साथ साथ हमको बैंकिंग का भी काम आसानी से हमारे मोबाइल में हो जाता है। तो जहाँ एक और मोबाइल हमारे लिए लाभदायक है, हम हमारे लिए सुविधा देता है, यदि हम इसी मोबाइल का दुरुपयोग करें तो ये हमारे लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। दुरुपयोग से हम देखेंगे कि हमारे जो है वो समय बर्बादी है, एक तरीके से जो मोबाइल है वो समय बर्बादी है। समय बर्बादी है यानी कि आप जो काम यदि आप फ्री हैं तो उस फ्री टाइम में यदि आप कोई अच्छा काम करें, तो वो समय हमारे लिए उपयोगी हो सकता है। लेकिन हम क्या करते हैं, मोबाइल लेके बैठ जाते हैं, बेकार से वीडियोस देखने लग जाते हैं या फिर कुछ और काम करने लगते हैं, बस एक टाइम पास करते हैं हम मोबाइल को लेकर, इंटरनेट नेट ऑन करते हैं और टाइम पास करते हैं। तो ये हमारा क्या है, एक तरह से यदि हम मोबाइल का सही उपयोग नहीं कर रहे हैं, यदि हमको कुछ देखना है इंटरनेट से या कुछ वीडियो देखने हैं तो हम जो नॉलेजफुल वीडियो है या मीनिंगफुल जो वीडियो है उसको हम देख सकते हैं। बट लेकिन क्या होता है, हम ऐसे ही कुछ भी वीडियो देख लेते हैं, तो ये क्या है, हमारे लिए एक समय की बर्बादी हो गई। हमारा दूसरा क्या पॉइंट यहाँ पर क्या हो सकता है कि हमारे जो डेटा है उसकी गोपनीयता क्या होती है, लॉस हो जाती है। हम बहुत सारे फ़ोटोज़ शेयर करते हैं या कुछ भी हम मोबाइल पे लगाते हैं तो क्या होती है, हमारी जो गोपनीयता है वो हमसे उसकी हानि हो जाती है। जहाँ एक और इस तरह से आप देख सकते हैं कि हमारे लिए ये लाभदायक भी है और ये नुकसानदायक है। तो इस प्रकार आप देख पा रहे होंगे कि मोबाइल जो है एक सकारात्मक प्रभाव भी देता है और नकारात्मक प्रभाव देता है। ये तो उपयोगकर्ता जो यूज़र है हम, है ना, तो ये उनके ऊपर डिपेंड करता है कि वो मोबाइल को किस प्रकार से उपयोग कर रहे हैं। तो ये था हमारा, हम लेसन, हम जो mobile phone के ऊपर ये ऐसे लिखने वाले हैं, उस पर मैंने एक छोटी सी एक टिप्पणी लिखी, टिप्पणी के रूप में आपको बताया है। चलिए अब देख लेते हैं कि इंग्लिश में आप यदि mobile phone को, mobile phone का ऐसे लिख रहे हैं तो इसे किस प्रकार लिखेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर एक एक लाइन में पढ़ूंगी, उसके बाद फिर उसका हिंदी मीनिंग बताऊंगी। A mobile phone is a small portable radio telephone. The mobile phone can be used to communicate over long distance without wires. As mobile phone become more popular, they begin to cost less money and more people could afford them. In the 21st century, a new type of mobile phone called smartphone have become popular. Now, more people are using smartphone than the old kind of mobile phone which are called features phone. We talked it easily and send messages to another person quickly. The handoff is done so well and careful that the user will usually never even known that the call was transferred to another cell. चलिए अब इसे हिंदी में भी पढ़ लेते हैं।
A mobile phone is a small portable radio telephone. Mobile phone एक छोटा पोर्टेबल रेडियो टेलीफोन है। The mobile phone can be used to communicate over long distance without wires. Wires यानी होता है तारों, कम्युनिकेट यानी संचार, लॉन्ग डिस्टेंस यानी हो गया लंबी दूरी। Mobile phone can be used यानी कि जिसका उपयोग हम कर रहे हैं, तो mobile phone का उपयोग तारों के बिना, विदाउट वायर्स बोला यानी कि तारों के बिना, लॉन्ग डिस्टेंस लंबी दूरी पर संचार करने के लिए उपयोग किया जा सकता है। ठीक है, तो हमने क्या पढ़ा? mobile phone एक छोटा पोर्टेबल रेडियो टेलीफोन है। mobile phone का उपयोग तारों के बिना लंबी दूरी पर संचार करने के लिए किया जा सकता है। As mobile phone become more popular, जैसे mobile phone अधिक लो, लोकप्रिय होते गए, जैसे जैसे mobile phone जो है वो अधिक लोकप्रिय होते गया, they began to cost less, वे कम पैसे खर्च करने लगे। And more people could afford them, और अधिक लोग उन्हें पेश कर सकते थे। mobile phone का उपयोग, mobile phone जैसे जैसे लोकप्रिय होने लगा, इसका जो कॉस्ट है वो लेस होने लगा कॉस्ट, ठीक है, इसका जो मनी है, पैसा जो है वो कम होने लगा और लोग इसे अधिक से अधिक उपयोग करने लगे। In the twenty first century a new types of mobile phone called smartphone. इक्कीसवीं सदी में, इन ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी यानी इक्कीसवीं सदी में, a new types a new type of mobile phone, एक नए प्रकार का mobile phone called smartphone, जिसे हम क्या कह रहे हैं, स्मार्टफोन कह रहे हैं, have been popular. ये जो स्मार्टफोन है वो भी क्या हुआ, लोकप्रिय हो गया, पॉपुलर यानी लोकप्रिय होना। तो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी यानी कि इक्कीसवीं सदी में ये जो नया प्रकार का mobile phone आया था, जिसे हम क्या कह रहे थे, स्मार्टफोन, वो भी क्या हुआ, लोकप्रिय हो गया। Now more people are using smartphone, और अधिक से अधिक लोग इसे क्या करने लगे, उपयोग करने लगे, स्मार्टफोन को उपयोग करने लगे। Than the old kind of mobile phone which are called features phone. फिर पुराने प्रकार का जो mobile phone था उसे हम क्या फ़ोन कह रहे हैं, फीचर्स फ़ोन कह रहे हैं, ठीक है। तो जो इक्कीसवीं सदी का जो नया mobile phone है उसे हम स्मार्टफोन कह रहे हैं, और जो पुराने प्रकार का जो mobile phone था उसे फीचर्स फ़ोन कह रहे हैं।
We talk it easily and send messages to another person quickly. हम इसे आसानी से बात कर सकते हैं और दूसरे व्यक्ति को जल्दी मैसेज भेज भी सकते हैं। mobile phone से हम क्या कर सकते हैं, आसानी से किसी को कॉल भी लगा सकते हैं, किसी से बात कर सकते हैं और या फिर किसी को मैसेज भी कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी हमारा जो मैसेज या कॉल है वो हमारा फ़ोन से आसानी से हो जाता है। The hand off is done so well and careful that the user will usually never ever known that the call was transferred to another cell. Hand off इतनी अच्छी तरह से और सावधानी से, केयरफुल यानी सावधानी, तो इतनी अच्छे से और सावधानी से किया जाता है कि उपयोगकर्ता जो यूज़र है, उपयोग करता है, उसको आमतौर पर कभी पता ही नहीं चलेगा कि कॉल किसी अन्य सेल, सेल यानी कि जो mobile phone है, ठीक है, तो किसी अनदर सेल बोल रहा है तो किसी अन्य सेल में ट्रांसफर्ड यानी कि स्थानांतरित हो गई है, ठीक। तो यहाँ पर बोल रहा है कि हैंड ऑफ इतनी अच्छी तरह से और सावधानी से किया जाता है कि उपयोगकर्ता को आमतौर पर कभी पता ही नहीं चलेगा कि कॉल किसी अन्य सेल में स्थानांतरित हो गई है। तो यह था हमारा छोटा सा एक ऐसे जो कि mobile phone पर था। आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा।